नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शहलेश आई शुरू करते आज का वीडियो दोस्तों आज का टॉपिक है कि हम ऐसा क्या गलती करते हैं कि जिससे कारण बुरी आत्माएं बुरी एंटिटीज हमारी घर तक आती है और हमारी घर से जाती नहीं यहां तक कि हमारी जिंदी बरबात कर देती हैं इसके पहले अगर आप नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करते ला चैनल को आई शुरू करते हैं आज का वीडियो कि सबसे पहला कि आप अगर ज्यादा पर्फ्यूम लगाते हैं तो फिर हो सकता है कि आपके पीछे बुरी आत्मा पड़ जाए लड़का हो जाए लड़की हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि दोफैर का बारा से लेकर तीन बज़े तक और रात का बारा से लेकर तीन बज़े तक का टाइम बहुत ही खतरना होता है कि इसमें इन लोग का जो प्रभा होता है बहुत ज्यादा होता है कि तो फिर यह जो समय है इसमें बहुत ही सा उधानी से कार को ड्राइव करें या फिर कोई भी जगड़ा यह सब ना करें जाद दर और आदतों में आदत हो दिये खुले बाल रख कर वो कहीं भी चली जाती है कहीं फॉंक्शन में या कहीं भी तो इससे बचे कि खुले बाल बिल्कुल ना करें आपका एक पाल कि किसी को मिल जाता है तो छे महिने तक उसके इनर्जी उसमें रहते हैं को भी जादू टोड़ा कर सकता है तो बिल्कुल खुले बाल मत छोड़िये रात को पर्फ्यूम भी लगा दिया तो पुरा इंविटिशन मेंगे आप बूतों को पूरा आपके पिछे पर जाएंगे रात को इतनम सच थच के भी नहीं निकलना चाहिए और दों कि उसमें ज्यादा प्रभा होता है आटिरिस को एक ट्रैक करते हैं दूसरा अगर आप कहीं भी स्मशान में गए हो किसी का विश्वाव जलाने के लिए तो जब भ आपैर में वहां जो भी आपमा लुगिवा अंगे साहगे करी तीन दो होगिए चार सामुर्म वहां उसको इसा बढ़ लिए चल्याने अपिने साथे जो दोस्तों को दोबुए परिवार के साथ और बीयाती अवह बूल सबसे एंपर्टबाब जब भी आप स्मशान से वापस घर में आये तो जैसे कि नहाने का रिवाज है जरू नहा लीजिए और दूसरों के कपड़े मत पेनिये जो भी मर चुका है उनके कपड़े मत पेनिये उनकी एनरजी उसमें होती है जो आप में प्रभाव डाल सकती है चूते हो कपड़े हो किस सब्सक्राइब तक तो रहती है यह कुछ आदत है जो इनसान बदलता नहीं है और प्रॉब्लम में आगा पर तो इससे बचिए विड़ा चला कि तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब करें जाहें